हेलो फ्रेंड्स, मैं Nisha Bhati, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसे कि मैंने आप सभी को बताया था कुछ दिन पहले कि मैं क्लास शुरू करूंगी macrame की, कि कैसे आप लोगों को, क्योंकि क्या है ना, कुछ लोगों को नोट्स लगाना भी नहीं आता है बिल्कुल भी, कि किस तरीके से नोट्स लगाते हैं। तो आज मैं आपको वो ही बताऊंगी कि किस तरीके से नोट्स लगाते हैं। सबसे पहले जो आप अगर कोई भी item बना रहे हो तो उसके लिए समझाऊंगी मैं आपको। अगर आप एक की होल्डर बना रहे हो, की होल्डर मतलब कि चाबी टांगने वाला, तो उसके लिए सबसे पहले जैसे कि मैंने येलो कलर का धागा लिया है, धागा उसमें 200 ग्राम धागा लग जाता है एक की होल्डर में, और मोती उसमें ज़्यादा नहीं लगते हैं, छः से सात मोती लगते हैं। मैंने मटका शेप वाला मोती लिया है इसमें, ये वाला, और मोती इसमें आप बड़ा भी ले सकते हो, कांटा मोती, मैंने मटका मोती लिया है। और इसमें लटकन मैंने कलरफुल लिए हैं, आप कोई भी कलर इसमें यूज कर सकते हो। और जिसमें कि मैंने इसमें टू इंच की रिंग ली है, और जो की होल्डर बनाने के लिए रिंग लगती है वो ये वाला छावी का छल्ला होता है, ये वाली रिंग, ठीक है। और इसमें ज़्यादा सामान की ज़रूरत नहीं है, सीजर एंड लाइटर। तो सबसे पहले करना क्या है, हम धागे को कट करेंगे, इनको हम साइड में कर देंगे और धागा कट करेंगे। धागा किस तरीके से कट करना है, ये देखिए, जो येलो कलर का कॉर्ड लिया है मैंने, इसको मैं आठ धागे कट कर लूंगी, क्योंकि मैं इसको ज़्यादा बड़ा नहीं बना रही हूँ। और एक धागा इसमें मैं दो मीटर का कट करूंगी, क्योंकि इसमें मैं जो स्टेप बनाऊंगी वो तीन या चार बनाऊंगी, तो दो मीटर का कट करूंगी। पहले हम इसके आठ धागे कट करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए, मैंने धागे कट कर लिए हैं और मैंने जो टू इंच की रिंग ली थी और मैंने एक पिन लिया है, तो इसको हम इधर ही पिनअप कर लेंगे। आप चाहें तो इसे टांग के भी बना सकते हो, लेकिन मैं इसे इधर ही पिनअप करके बनाऊंगी। ये देखिए इधर ही, और इसमें अभी हम धागा डाल देंगे। तो देखिए मैं इसमें धागा डाल दूंगी। तो धागा डालने का जो तरीका है वो देखिए, जैसे कि मैंने एक macrame लिया है ये, और इसको किस तरीके से डालना है वो देखिए आप। जैसे इसको ऐसे डबल कर लेंगे धागे को, और इसमें से मैं कट कर दूंगी क्योंकि मैं इसे छोटा ही बना रही हूँ। ये देखिए, इस धागे को हम ऐसे डबल कर लेंगे और डबल करने के बाद में ऐसे इस तरीके से धागे को डालना है। ये देखिए, और ऐसे ही एक एक धागे को डालना है और टोटल आठ धागे डालने हैं। तो इसमें मैं आपको नोट्स लगाना बताती हूँ आज कि किस तरीके से नोट्स लगाते हैं, तो वो आप ध्यान से देखिएगा।
देखिए, जैसे कि मैंने सबसे पहले चाहे हम आठ धागे ले रहे हैं और चाहे हम दो धागे ले रहे हैं तो दो धागे लिए हैं मैंने। वैसे मैं आपको की होल्डर बनाना बताऊँगी, लेकिन जो सबसे शुरुआत है, मैंने जो क्लास पहले भी आप लोगों को डाला था, वीडियो अपलोड किया था तो उसमें क्या है, कुछ लोगों को समझने में प्रॉब्लम थी तो अभी मैं आपको इसमें तीन टाइप का नोट्स लगाना दिखा रही हूँ। आप वो देखिए ध्यान से इसमें। जैसे कि मैंने दो धागे लिए हैं, दो macrame ले लिया है तो किस तरीके से नोट्स लगाना है उस चीज़ पे फोकस करिए आप बिल्कुल। ये देखिए, जैसे हमने दो धागे लिए हैं और ये नोट्स को किस तरीके से पकड़ना है। जैसे ये जो दो, ये वाले धागे हैं दो, इसको हम बीच में रखेंगे ये वाले को, और ये इन साइड, इन दोनों को हम साइड में रखेंगे। तो ये धागे को हम क्या करना है, जो ये वाला धागा है उसको इस तरीके से रखेंगे, देखिए इस तरीके से रखेंगे, और जो ये वाला है इसको हम इधर से निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से निकाल देना है। अब जैसे हमने पहले इधर से लिया था, इधर से अभी हम इधर से लेंगे, तो इधर से निकालने के बाद में इसको हम ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए एक नोट्स लग के तैयार हो चुका है। आपको सबसे जो मेन है वो नोट्स है। अगर आपको नोट्स लगाना आ गया तो आप शीशा, झूला, macrame का कोई भी आइटम बना सकते हो, क्योंकि जो सबसे मेन है वो इसी नोट से बनता है। हर कोई आइटम एक ही नोट से बनाते हैं हम। तो देखिए इस फिर से मैं आपको बताती हूँ, ये वाले को धागे को इस तरीके से रखना है और फिर इसको इधर से निकाल देना है। ये देखिए, और फिर इस वाले को इधर रखेंगे और इसको हम इधर से निकाल देंगे। ये देखिए, तो इसमें टू नोट्स लग चुके हैं ये वाले में। जो सिंपल नोट्स है वो ये वाला होता है, और जो एक तरफ नोट्स लगाते हैं, जैसे ये तो सिंपल नोट्स हो गया, अगर जो एक तरफ नोट्स लगाते हैं वो किस तरीके से लगाते हैं और उसमें कैसा डिजाइन आता है वो देखिए। पहले हमने दोनों तरफ लिया था, एक तरफ इधर से और एक तरफ इधर से, अभी हम एक ही तरफ से लेंगे तो देखिए किस तरीके से डिजाइन आएगा। ये देखिए एक ही तरफ से ले रही हूँ मैं अभी इसमें, तो जो, जो, जो डिजाइन है वो डिजाइन कैसे आएगा, ये देखिए बल वाला डिजाइन आ जाएगा ये, ये, ये वाला डिजाइन। ये हो गया सेकंड नोट्स। एक तो सिंपल नोट्स हो गया ये वाला, जैसे मैंने आपको बताया था, ये हो गया सेकंड नोट्स। वो किस तरीके से ऐसे लगाते हैं इसको।
ये देखिए, ये जो डिजाइन है ये किसमें हम यूज करते हैं, ये हम करते हैं जैसे कोई झूला बना रहे हैं या मिरर बना रहे हैं, अगर मिरर में साइड में पट्टी देनी है तो हम ये वाला डिजाइन देते हैं उसमें। तो आपको बस सबसे मेन एक नोट्स लगाना सीखना है। अगर नोट्स लगाना आ गया तो आप ये तो सिंपल नोट्स है, इधर दोनों तरफ नोट्स है और इधर एक तरफ नोट्स है। अगर आपको ये वाला नोट्स आ गया लगाना तो आप कोई भी आइटम इसमें बना सकते हो, क्योंकि देखिए बहुत अच्छा काम है ये बिजनेस करना, क्योंकि सभी क्या है घर पे को, कोई भी काम नहीं रहता है। तो मैं तो सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगी कि अपना कोई ना कोई रोजगार शुरू करिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा है macrame का बिजनेस बहुत अच्छा है। आप macrame का कुछ भी आइटम बना के, अगर आप छोटे से छोटा आइटम भी बना रहे हो तो अच्छा भी सेल हो जाता है। अगर आप धागे का भी बिजनेस कर रहे हो वो भी बहुत अच्छा रहता है। तो अगर आप नोट्स लगा के, ये नहीं है कि अगर आपको आपके इधर सेल नहीं हो रहा है तो मैं सेल भी कराऊंगी। अगर आपके इधर आपको बनाना आता है, आपके अंदर वो बनाने की कला है, अगर आपको सेल नहीं हो पा रहा है तो मेरा क्या है कि मैं ऑर्डर भी लेती हूँ और ऑर्डर पे भी आप लोगों से मैं बनवा के सेल कराऊंगी। ठीक है, देखिए ये दो टाइप का नोट्स हो गया। और अभी जो हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे वो बताएंगे हम आपको की होल्डर बनाना। की होल्डर मैं इस वीडियो में बता सकती थी आपको पूरा बना के। उसमें क्या है कि अगर मैं आपको डायरेक्ट ही सबसे पहले नोट्स होता है, अगर मैं आपको डायरेक्ट ही उसमें की होल्डर बनाना बता दूंगी तो आपको समझने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आप पहले इस नोट्स को लगाना सीखिए। मैं इस वीडियो को अपलोड कर दूंगी आज ही। आज मंडे है और तेरह तारीख है। आप मेरी क्लास का देखिए, क्योंकि मैंने आपको मंडे से ही बोला था, ऐसा नहीं है कि मैं बोलने के बाद में पूरा नहीं करूंगी, तो मैं पूरा भी करूंगी अगर मैंने बोला है तो। आज मैंने आपको ये बता दिया है कि किस तरीके से नोट्स लगाते हैं। आप इस नोट्स को लगा के, और अगर आपको नोट्स लगाना अच्छे से आ गया है तो कमेंट करके बताएं। और मेरा व्हाट्सएप व्हाट्सअप नंबर है वो स्क्रीन पे है। अगर आपके पास सामान नहीं है तो वो सामान भी मैं आप लोगों के लिए ऑनलाइन भेज दूंगी। अगर आपके पास सामान है, नोट्स लगाना नहीं आ रहा तो वो आप वीडियो में देख के सीख सकते हो। तो अगर फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। कमेंट करके बताएं कि आज की आपको ये पहला फ़र्स्ट डेज क्लास का कैसा लगा। और कल हम जो आपको सेकंड बताएंगे वो बताएंगे हम आपको फुल की होल्डर बनाना, की होल्डर का फर्स्ट डिजाइन। क्योंकि मैं अगर आपको इसको जल्दी जल्दी ऐसे फास्ट फास्ट बताती रहूंगी तो आपको भी कुछ नहीं समझ में आएगा। मेरे को तो आता है, मैं तो बिल्कुल फास्ट बना सकती हूँ, दस मिनट में मैं की होल्डर बना के तैयार कर दूंगी, लेकिन मेरे को खुद नहीं बनाना है, आप लोगों को सिखाना है।
तो सिखाने का मतलब यही है कि मैं आपको अच्छे से धीरे धीरे समझाऊंगी हर चीज़ को। जैसे मैंने आपको नोट्स को समझाया, ऐसे ही मैं आपको कल एक की होल्डर का डिजाइन बनाना बताऊंगी पाइपिंग के साथ में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.